कई बड़े पुलिस अधिकारियों द्वारा अपने अधीन या अपने से छोटे पदों पर तेनाद करमचारियों के साथ बुरा विवहार किये जाने के समाचार अकसर ही सुर्खियों में रहते हैं और ऐसी कई घटनाई हो चुकी हैं जिनमें किसी बड़े अधिकारी द्वारा बेईजित किये जाने या तंग परिशान किये जाने पर छोटे करमचारी को आत्महत्या जैसा बड़ा कदम उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा हूँ ऐसा ही एक ताजा मामला हुश्यारपुर के कसबा हर्याना थाने में सामने आया है जहां एक बड़े अधिकारी द्वारा बेईजित किये जाने से आहत एक एसाई ने सुबह करीब दस बजे थाने में ही खुद को गोली मार कर आत्मत्या कर ली आत्मत्या करने से पहले एसाई ने वीडियो के माध्यम से अपनी मौत का जिम्मेदार थाना टांडा प्रभारी ओंकार सिंग बराड को ठहराया है वहीं एसाई की मौत से जहां पुलिस विवाग में हड़कंप मच गया है तो वहीं इस खटना की हर तरफ निंदा भी हो रही है मिली जानकारी के मुताबिक एसाई सतीश कुमार ने खुदकुशे करने से पहले जारी कि ये वीडियो में कहा कि 8 सितंबर को वह थाने में तनाथ था रात दो बजे थाना टांडा प्रभारी ओंकार सिंग बराड थाने में आय और उसे बुलाया इसके बाद जब उनके पास गया तो उन्होंने पूछा कि हाई कोट में कितने मैटर लगे हैं इस पर सतीश कुमार ने बताया कि हाई कोट में एक ही मैटर लगा है जिसके बाद थाना प्रभारी ने उस मैटर के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि जिस सिपाही ने जाना होता है उसे ही इस बारे में पता होता है इस दोरान उससे और भी कई गैर जरूरी सवाल पुछे गए जिनका उसके साथ कोई समंद नहीं था इस दोरान थाना टांडा प्रभारी ने उन्हें गालियां भी दी और उन्हें बहुत जादा बेईज़त भी किया जिसके बाद ASI ने कहा कि वे उन्हें बेईज़त ना करे बलकि उसे गोली मार दे इतना ही नहीं जाते समय वे रोज नामचे में उनके खिलाफ रिपोर्ट भी लिख कर गए जिससे आहत होकर सतीश कुमार ने खुद को गोली मार कर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली इस दोरान ASI सतीश कुमार से एक सुसाइड नोट भी बरामत हुआ है वही मृत्तक के परिजनों ने पुलिस के उच्चा अधिकारियों से थाना टांडा के प्रभारी ओंकार सिंग बराड के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर उसे कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग की है इस समंद में जब थाना टांडा प्रभारी ओंकार सिंग बराड से पक्ष जानने हे तून के मोबाइल नंबर पर संपर्क किया गया तो उन्होंने फोन काड़ दिया वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस के आला अधिकारी ठाना अहरियाना में पहुँच गए थे और उन्होंने मामले समंदी गहनता से जान शुडू कर दी है हुश्यारपुर से हलचल के लिए अंकुष गोयल की रिपोर्ट बतोल ड्यूटी अफसर मजू सीता रात दो बजे इंस्पेक्टर ओंकार सिंग ऐसे चोट टंडा चेकिंग करना आए जिना ने में नू बलाया मैं दास मिंट तक उना दे कौल किया जिना ने में नू पुछिया के सवेरे हाई कोट मेटर किनने लगे हन जिना नू में दसेया ते एक ही हाई कोट मेटर लगा है जिना ने मैंनू किहा की लगा है नए आख्या पे जिस आयों ने जाना हुंदा है उसनूंगी पता हुंदा है ते खोर भी मिरे कुले अनसरसरी कोश्चन कुछे जड़े की डूटी अफसर दे नाल समस्पांद नहीं सी रखा दे ते जिना ने मैंनू बहुत ज़्यादा जलील किता जिना ने आख्या के ते नू कोश्च भी नहीं पता ते मैंनू माँ पैण दियां गाला तक कड के मैंनू हद तो ज़्यादा जलील किता मैं उस्से बक्त सोचेया पे मैं इस दुनिया मैं उन्हानू आखेया पे एद्दा जलील करन नालो मैंनू गोडी मार दगो एदे नालो ओ ही चंगा जलील ना करो पर जान्दे बग्त ओ मेरे खलाफ रोई नाम चे विज मेनू जलील करन्दे बावजूद भी मेरे खलाफ राप्ट लेखके चले गए जेस सबन्दी मैं सवेरे एसेचो साब अपनियानू दस्या जिना ने भी किया के बहुत ही माड़ा एसेचो टांडे ने किता है एसेचो टांडे एसेचो टांडा उंकार सिंग जो के बहुत ही माड़ा बतीरा शोटे मलाजमा नाल राखदा है जिसने मेनू जलील करके मामा पेना जियां गला कटके मेनू मरले मजबूर कर दता है इस करके मैं अपनी जिवन लिला तो दुगी होगे खतम करनी चार्या तेरी मोट जुमेबर इस पेक्टर उंकार सिंग ऐसेचो टांडा ही यह है प्राणे से चोड़े कदरगी था मेरे प्राणा भाए ट्रया एस्टेबल खाने काड़े में जया और मेरा प्राज साइड नोड लेखे गया और देखाम लेखे गया कांद में दूनी पलादी में काड़ जाने जाने की बढ़िया पारो पारो उत्रया उत्रया से बादा भूड ताल दिला देखा पैके हांगी का लोग इतरे प्राम अधार साइड लिखे आए जिए लिखे और तुनी पड़े यहाई गादा जाओ जो एक पंजाद हमें टाजा पेंटे वाज पर लाग जूगई तो लाग तो लाग जोग है बेगे का तुझा जोगे हांगी का लादा है ।